हाय गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope अच्छे होंगे। और आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं जो भी आर्मी जीडी की तैयारी कर रहा है, आर्मी जीडी, तो उनके लिए हम मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन दे रहे हैं 2022 के एग्जाम के लिए। आप जानते हैं ये ये जो वीडियो है ये हमारी राम सिंह यादव की बुक से लिए गए कुछ क्वेश्चन है। पार्ट जो प्रैक्टिस सेट टू है आपके, प्रैक्टिस सेट टू है जो सेट आपका टू है, उससे हमारे ये 20 क्वेश्चन मैथ के लिए गए हैं। बाकी जीके जीएस के हमारे जो क्वेश्चन है वो हमारे जो लिए गए हैं वो 30 क्वेश्चन मैंने क्लियर कर दिए। यहाँ 31 से लेकर 20 क्वेश्चन और देखेंगे, जिसमें आपको मैथ और रीजनिंग के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, जिसमें मैथ 15 क्वेश्चन होंगे और रीजनिंग के 5 क्वेश्चन होंगे। टोटल 20 क्वेश्चन मैथ के होंगे, जो आपके लिए बहुत जरूरी है। ठीक है, तो आप जो जो क्वेश्चन बता रहा हूँ इन क्वेश्चनों को भी याद करके बहुत अच्छे, मतलब याद करने की जरूरत नहीं है ना, समझना है आपको मैथ के क्वेश्चन। बाकी जीके जीएस को आपको याद करना है, वो मैं आपको क्लियर करके बताता हूँ। एक एक के अंदर जो भी पॉइंट्स बनते हैं उन सभी पॉइंट्स को क्लियर करते हैं हम लोग। तो यहाँ एक बार ध्यान से देखिए, पहला क्वेश्चन जो आपका पूछा गया है मैथ से भाग नंबर तीन में पूछा जाता है। ये ये कह रहा है एक संगीत विद्यालय में सत्तर परसेंट विद्यार्थी लड़के हैं, यदि लड़कियों की संख्या दो सौ पचपन है तो लड़कों की संख्या क्या होगी, आपसे ये पूछा गया है। तो यहाँ देखो सत्तर परसेंट की बात की गई है, सत्तर परसेंट विद्यार्थी लड़के हैं। अब सत्तर परसेंट की बात जब लड़के हैं तो आप बताइए, तो यहाँ यदि मान लीजिए एक विद्यालय में सौ परसेंट होंगे तो सत्तर परसेंट लड़के हैं तो तीस परसेंट लड़कियां होंगी। तीस परसेंट जब लड़कियां होंगी तो तीस परसेंट बराबर उन्होंने दे रखा है दो सौ पचपन के, तो एक परसेंट बराबर कितना होगा, तो आप होंगे दो सौ पचपन बटे, देखो दो सौ पचपन बटे, देखिए ठीक है कितना हो जाएगा, दो सौ पचपन बटे दो सौ पचपन बटे तीस कर लेंगे, एक परसेंट निकल आएगा। यहाँ से तो तीन से काट दीजिए, यहाँ दस बचेंगे और तीन से काटेंगे आठ तीन चौबीस होता है, एक बजे तीन बजे पंद्रह पिचासी हो जाएगा। देखो पिचासी बटे दस आ जाएगा, और जब हम यहाँ से जिसको भाग देंगे तो पॉइंट एक के बीच में आ जाएगा, तो इसका मतलब है एक परसेंटेज तो बराबर निकल के आएगा हमारा, वो एट पॉइंट फाइव निकल के आ जाएगा बेटा। एट पॉइंट फाइव निकल के आया तो एट पॉइंट फाइव में जो भी हमारे सत्तर परसेंट लड़कों की संख्या हमसे पूछी है तो हम सत्तर में हम गुणा कर लेंगे एट पॉइंट फाइव की। एट पॉइंट फाइव की जब सत्तर से गुणा करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, देखो ये जो जीरो है इसको हटाएंगे तो ये हट जाएगा, ठीक है, और सात से पिचासी गुणा करेंगे तो कितना आएगा, देखो सात पंजे पैंतीस होता है, हासिल तीन हो जाएंगे, और सात अट्ठे छप्पन, छप्पन तीन कितने हो जाएंगे उनसठ हो जाएंगे, तो पांच सौ पिचानवे हमारा राइट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर डी। इस तरीके से क्वेश्चन को करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, इस क्वेश्चन को एक बार देखिए सभी लोग, इसको हम कैसे करने वाले हैं। ये कह रहा है वह बड़ी से बड़ी संख्या क्या होगी जिसे इतने इतने से विभाजित करने पर एक समान शेषफल बचे। जब बड़ी से बड़ी संख्या की बात करती है तो उसमें हम एचसीएफ ले लेते हैं, क्या ले लेते हैं, एचसीएफ ज्ञात करते हैं। जैसे कि यहाँ बोल रहा है कि तीस, तिरपन और निन्यानवे का एचसीएफ क्या होगा, तो हम इनमें आपस में घटा लेते हैं। आपस में जब संख्या को घटा लेंगे तो आ जाएगा, देखो तिरपन में से हम तीस को घटाएंगे तो तेईस बचेगा, इसी पर निन्यानवे से तिरपन को घटाएंगे तो छियालीस बचेगा, और इन दोनों का जो अंतर आएगा वो तेईस होगा। तो ये तेईस है वो क्या है, कॉमन है इनका, तो ये कॉमन फैक्टर हो गया, ठीक है, हाई कॉमन फैक्टर। तो ये क्या है, तेईस हमारा क्या होगा, एक तेईस ऐसी संख्या है जो इन संख्याओं को डिवाइड किया जाए तो शेषफल समान बचेगा, ठीक है। बड़ी सी बड़ी संख्या जो होगी, जो बड़ी से बड़ी जो संख्या है वो इतने और इतने इतने से डिवाइड करेंगे तो उनका जो समान शेषफल बचे, ठीक है, वो तेईस होगा। ऑप्शन नंबर तेईस डी इज राइट होगा। इस प्रकार से हाई कॉमन फैक्टर निकालते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, जब भी बड़ी बड़ी संख्या की बात करें तो हाई कॉमन फैक्टर निकालेंगे, एचसीएफ निकालेंगे, और छोटी से छोटी संख्या की बात करें तो एलसीएम निकालेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने पूछा गया, यदि दो संख्या का गुणनफल इतना है, मतलब दो संख्या का गुणनफल, मतलब इसका सूत्र होता है, यहाँ कह रहा हूं, और उसका जो मासा है, मासा को हम एचसीएफ कहते हैं, उसका जो मासा है वो पंद्रह है, और एलसीएम आपसे पूछा गया है, एलसीएम क्या होगा, तो हमें क्या करना होता है, एक्स का एक ट्रिक होती है, सूत्र होता है, ट्रिक लिख लो, ट्रिक लिख लो फटाफट। ये होता है एक्स इंटू वाई, मतलब फर्स्ट संख्या सेकंड संख्या बराबर मासा इंटू लासा, ठीक है। तो ये मासा एलसीएम प्लस एचसीएफ ये दोनों हो जाएगा। अब यहाँ देखिए हमसे मासा, देखो मासा कितना दे रखा है, पंद्रह मासा दे रखा है, तो यहाँ पंद्रह लिख देंगे। एलसीएम में ज्ञात कर रहा है तो एलसीएम ऐसे रहने देंगे, और इन दोनों संख्या का गुणनफल दे रखा है, इन दोनों की गुणा दे रखी है कितनी, सैंतालीस पच्चीस दे रखी है। तो एलसीएम हमें ज्ञात करने के लिए क्या करेंगे, अब देखो ये गुणा में है, इधर भाग में पहुंच जाएगा, तो सैंतालीस पच्चीस बटे पंद्रह कर देंगे। अब इसको काट देंगे, पांच से काट दीजिए या फिर आप पच्चीस से पंद्रह से काट दीजिए, पंद्रह एकम पंद्रह, पंद्रह तीन पैंतालीस होता है, बचे कितने, दो बचे, हो गए बाईस, पंद्रह एकम पंद्रह बचे सात हो गए पिछहत्तर, और पंद्रह छक्का नब्बे, पंद्रह पंद्रह पंजे पिछहत्तर, ठीक है, पंद्रह पंजे पिछहत्तर हो जाएगा, तो तीन सौ पंद्रह हमारा एलसीएम हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है ए परम सत्ता आंसर है। इस प्रकार से क्वेश्चन को हम सॉल्व करेंगे, ठीक है बेटा, इस प्रकार से क्वेश्चन को हम सॉल्व करेंगे बिल्कुल शॉर्ट ट्रिक से। तो ये ट्रिक है, आप इस ट्रिक को लिख लेना कि x इंटू वाई बराबर मासा इंटू लासा, मतलब पहली संख्या इंटू दूसरी संख्या बराबर मासा इंटू लासा, ठीक है। इस प्रकार से क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, चौथा क्वेश्चन आपके सामने है, चौंतीसवां क्वेश्चन देखिए। इस क्वेश्चन को हम कैसे करने वाले हैं, कह रहा है एक काम को, देखो ए, एक काम को ए और बी बारह दिन में करते हैं, वो कह रहा है ए और प्लस बी ये दोनों मिलकर बारह दिन में कर रहे हैं। उसके बाद में कह रहा है सी और ए, सी प्लस ए मिलकर जो काम कर रहे हैं वो बीस दिन में कर रहे हैं। बाकी बी और सी, बी और सी जो मिलकर काम कर रहे हैं वो बेटा पंद्रह दिन में कर रहे हैं। तो इन तीनों का हम एलसीएम ले लेते हैं। अब ऐसा कौन सा एलसीएम होगा जो तीनों से कट जाए। आप तो एलसीएम तरीके आप सिंपल बता दूं, एलसीएम आप इस प्रकार से भी ले सकते हैं, जैसे कि यहां बता दूं, देखिए थोड़ा सा करते हैं कॉमन इस प्रकार से, ये देखिए यदि हम बारह, तो सिंपल तरीका ये है, लेकिन आपको जो चाहे कर सकते हैं। जैसे कि आप मान लीजिए बारह से बारह चौबीस, बारह छत्तीस, बारह चौक अड़तालीस, बारह पंचे साठ, साठ ले लीजिए एलसीएम, क्योंकि बीस से भी साठ कट जाएगा, पंद्रह से भी साठ कट जाएगा। ये आप ऐसे एलसीएम लेना चाहते हो तो इस प्रकार से लिख के भी कर सकते हैं। अब देखो कितने से कट रहा है ये सब चीज, तो आपको दो से काट लो, दो से काटेंगे छह बचेगा, यहाँ दस बचेगा, यहाँ पंद्रह बच जाएगा। और यहाँ आप क्या करेंगे हम, अब यहाँ तीन से काट लो या फिर आप काट लो पांच से, पांच से काट लो, पांच छह तो ऐसे ही बचेगा, दूनी आ जाएगा और तीन आ जाएगा। अब तीन से काट लो, दूनी आ जाएगा, दूनी आ जाएगा, फिर एकम आ जाएगा, उसके बाद में दो से काट लो। अब देखो यहाँ कितना हो जाएगा, पांच दूनी दस हो जाएगा, ये दोनों गुणा दस हो गई और तीन दूनी छह, और छह की गुणा दस से क्या तो साठ आ जाएगा, तो एलसीएम हमारा साठ आ गया। हम ऐसे ही कर सकते हैं कि ऐसी कौन सी है जो चारों, ऐसा एलसीएम, वो एलसीएम होता है वो जो तीनों संख्याओं से डिवाइड होता हो। जैसे साठ, बारह पंजे होता है साठ, बीस चौक बीस तिया होता है साठ, पंद्रह चौका सौ होता है साठ। तो यहाँ हमसे बोला गया है कि तीनों मिलकर उसको कितने दिन में काम कर खत्म कर देंगे, पूरा काम कितने दिन में खत्म कर देंगे यदि तीनों मिलकर काम करें तो। तो यहाँ देखो ए और ए दो बार काम कर रहा है, बी भी दो दो बार कर रहा है और सी भी दो बार कर रहा है, तो यहाँ क्या हो जाएगा two A plus two B plus C, ये हो जाएगा। अब ये कह रहा है इन दोनों के बराबर, इन दो बराबर कितना है, तो आपको पांच आठ और आठ चार बारह, तो ये बारह टोटल काम कर रहे हैं, तो बारह का हम क्या कर देंगे, आधा कर देंगे, छह हो जाएगा, क्योंकि यहाँ दो दो एक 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 बंदा दो दो बार काम कर रहा है, ठीक है, दो दो बार काम कर रहा है तो इसका आधा कर देंगे, तो इसको इसको काट देंगे। अब यहाँ जो वो छह बचा और छह से हम जो टोटल हमारा वर्क था साठ, उसको हम भाग कर देंगे, छह से भाग कर देंगे, छह से भाग कर दिया तो कितना बचेगा दस दिन। यही हमारा क्या होगा आंसर होगा, यही हमारा क्या होगा दस दिन आंसर होगा। आप इस प्रकार से करेंगे। अब मैं इसको शॉर्ट बताता हूं आपको कैसे करना है। देखो तरीका वही होगा, मैंने क्या कहा आपसे कि आपको क्या होगा, आप देखो मैं इतना हमने जो एलसीएम लिया मैंने कब करके दिखाया, लेकिन हम लोग जब इसको करेंगे ना तो हम जब कैसे करेंगे इसको, देखो एक बार ध्यान से देखना। जब उसने जब कभी बोल दे कि वो दो बंदे ए प्लस बी मिलकर सी प्लस मिलकर इतने काम कर रहे हैं, तो हमें क्या करना होता है, देखो जस्ट मोमेंट रुकेंगे बस, एक बार इसको मैं क्लियर कर देता हूँ, बहुत शॉर्ट में आप समझ जाएंगे इसको। देखो यहाँ जब वो कह रहा है ना कि ए और बी मिलकर, बी सी और ए मिलकर और बी और ए मिलकर, जो दो दो बार हुए ना, ये टू कर देखो ए ये दो बार, देखो ए और ए दो बार आया है, सी और सी दो बार आया है, बी और बी दो बार आया है, तो इसको मतलब बारह बीस और पंद्रह का एलसीएम हमें पता है साठ होता है, साठ होता है, और उस बारह पंजे साठ होता है, बीस तिया साठ होता है, पंद्रह चौका साठ होता है। इन सबको जोड़ेंगे, इन सबको जोड़ लेंगे तो ये बारह हो जाएगा, बारह का आधा कर देंगे क्योंकि ये दो दो बार काम कर रहे हैं हर बंदा, इसका आधा कर देंगे छह बचेगा, और जो छह बच रहा है इस साठ को हम डिवाइड कर देंगे तो कितना आ जाएगा दस दिन। यही हमारा आंसर होगा। इस प्रकार से बहुत जल्दी इस क्वेश्चन को कर देते हैं। जब बंदा दो बार काम करता है तो आप इस प्रकार से ही करेंगे, ज्यादा लिखने की जरूरत नहीं है आपको पेपर में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, इस क्वेश्चन को देखिए एक बार। यहाँ कह रहा है एक आयताकार क्षेत्र का क्षेत्रफल, आयताकार क्षेत्रफल का क्षेत्रफल इतना है, इतना सेंटीमीटर है, और उसमें से एक भुजा बीस सेंटीमीटर, तो उसका परिमाप क्या होगा। आपको पता है आयत कैसा होता है बेटा, कोई बताएगा आयत कैसा होता है? हाँ बिल्कुल सही, किसी ने कहा ये आयत होता है, और वो कह रहा है एक आयत की जो भुजा है वो बारह बीस सेंटीमीटर है, यदि ये बीस सेंटीमीटर है तो ये भी बीस सेंटीमीटर होगी, ये तो हमें क्लियर पता चल गया। और वो कह रहा है आयत का क्षेत्रफल जो है वो इतना है बेटा। अब आपको पता होगा जो आयत का जो क्षेत्रफल होता है, आयत का जो क्षेत्रफल होता है, कह सकते हैं जो क्षेत्रफल होता है वो क्या होता है, क्या होता है बताओ, ए इंटू बी होता है। मतलब इसको ए मान लीजिए और इसको बी मान लीजिए, इन दोनों को यदि गुणा की जाए तो क्षेत्रफल निकल के आ जाता है। तो यहाँ हमारा मान लीजिए ए हमें बीस दे रखी है और हमें बी ज्ञात करनी है, मतलब ये वाली भुजा ज्ञात करनी है, और यहाँ हमसे कह रखा है कि इनको जो क्षेत्रफल है वो कितना है, आप कह रहे हो कि 560 है तो बस इतना बराबर में लिख दीजिए, ये क्षेत्रफल के बराबर क्षेत्रफल हो रही है। अब इसको हमने देखो जीरो से जीरो काट दिया और इसको डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा अट्ठाईस, कितना आ जाएगा अट्ठाईस आ जाएगा, क्योंकि अट्ठाईस दूनी छप्पन होता है। तो बी का जो मान आ जाएगा वो अट्ठाईस आ जाएगा, मतलब कि ये ये जो भुजा है ना ये अट्ठाईस आ जाएगी, फिर ये भी भुजा अट्ठाईस आ जाएगी। अब ये दोनों भुजा आएगी। अब आपको परिमाप हमसे पूछा है तो परिमाप बराबर क्या होता है आपको पता होगा, परिमाप बराबर होता है two A plus two B, मतलब कि इन सभी चारों भुजाओं का योग क्या होता है, परिमाप होता है। इन चारों भुजाओं का योग क्या होता है बेटा, परिमाप होता है। बता दो इन चारों भुजाओं का योग क्या होता है, परिमाप होता है। तो 20 और 20 कितना होगा, 40 हो जाएगा। तो देखो ए और ए टू ए कह रहा है तो 20 और 20 कितना हो जाएगा, 40 हो जाएगा। और प्लस 28 और 28 कितना हो जाएगा बेटा, छप्पन हो जाएगा। ठीक है, छप्पन हो जाएगा। दोनों को जोड़ देंगे तो कितना जाएगा, छियानवे हो जाएगा बेटा। छियानवे सेंटीमीटर हमारा राइट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर जिसने भी ए दिया है परम सत्य आंसर है बेटा, ऑप्शन नंबर ए परम सत्य आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा गया है, इस क्वेश्चन को देखेंगे सभी लोग एक बार। यहां बोला गया है कि एक टायर की त्रिज्या, एक टायर कैसा होता है, आपने कभी गाड़ी का टायर देखा हुआ तो गोल होता है और उसकी त्रिज्या क्या कह रहा है, या जो ये त्रिज्या हो गई सात सेंटीमीटर दे रखी है, वह पचास चक्कर में कितनी दूरी तय करेगा, ये हमसे पूछा है। तो हमें इसकी परिधि निकालनी पड़ेगी। तो ये वृत्त है ना, तो आपको पता है वृत्त की जो परिधि होती है बेटा, परिधि जो परिमाप कह सकते हैं, परिधि कह सकते हैं, वो कितनी होगी, वृत्त की परिधि क्या होती है, तो आप सभी को आंसर आना चाहिए कि टू पाई आर होती है। परिधि क्या होती है, टू पाई आर होती है। अब हमें क्या करा है, आर दे रखा है, देखो सात सेंटीमीटर are दे रखा है, तो आर के जगह पर देखो दो इंटू बाईस बटे सात इंटू सात लगा देंगे, क्योंकि सेंटीमीटर दे रखा है। सात से सात कट जाएंगे तो जो परिधि निकल के आएगी वो चवालीस आ जाएगी, बाईस दूनी चवालीस हो जाएगा। हमारी जब परिधि हमारी चार कितने निकल के आई बेटा, परिधि चवालीस सेंटीमीटर निकल के आई। अभी बताओ, तो हमसे पूछ रहा है पच, कितने पूछ रहा है, ये कह रहा है तो कितनी दूरी तय करेगी, कितनी मीटर दूरी तय करेगी। अब एक बात बताओ, ये कितना है पचास, तो पचास से हम चवालीस के साथ गुणा कर लेंगे, चवालीस के साथ पचास की गुणा कर लेंगे, क्योंकि ये तो एक चक्कर की निकल के आई हमारी परिधि, एक चक्कर इतना यहां से स्टार्ट किया और यहां तक लगाएगा तो ये चवालीस सेंटीमीटर जाएगा। और यदि पचास चक्कर लगाना है तो कितने जाएगा, अब पचास से हम गुणा कर देंगे तो कितना आ जाएगा, देखो जीरो को जीरो आ जाएगा और पांच चौक बीस आ जाएगा, हासिल दो, पांच चौक बीस दो बाईस हो जाएगा। अब वो कह रहा है ये तो हमारा सेंटीमीटर में आ गया बेटा, बाईस सौ सेंटीमीटर आ गया, बाईस सौ क्या आया, सेंटीमीटर आया। हमसे मीटर में पूछ रहा है, देखो हमसे मीटर में पूछ रहा है, तो बाईस सौ बाईस सौ सेंटीमीटर को मीटर बनाएंगे तो सौ से भाग कर देंगे, जीरो से जीरो कट जाएगा, तो बाईस मीटर हमारा क्या है, राइट आंसर आ जाएगा, बाईस मीटर हमारा राइट आंसर आ जाएगा। इस प्रकार से क्वेश्चन को करेंगे हम। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, नेक्स्ट क्वेश्चन, इसको आंसर दीजिए, कैसे करने वाले हो इस क्वेश्चन को देखिए एक बार। ये कह रहा है एक कार्यालय में बीस श्रमिकों का औसत आयु इतनी है, प्रति माह है, ठीक है, उसकी आय कितनी है, औसत जो आय है वो 1900 प्रति माह है। यदि प्रबंधक की आय जोड़ दी जाए, ठीक है, तो औसत 2000 प्रति माह हो जाता है। तो प्रबंधक की जो प्रबंधक है उसकी आय क्या होगी? तो ऐसे क्वेश्चन को हमेशा करने से पहले आप आपस में गुणा कर लिया करो, इन दोनों की इनके साथ गुणा करनी है और जो उसके बाद में प्रबंधक की जोड़ दी जाए तो पहले 20 से अब एक और हो गया 21 हो गया, 21 के साथ इसकी गुणा कर लेनी है। जैसे कि 20 श्रमिक, जो 20 श्रमिक का मतलब क्या है, जो काम कर रहे हैं, जो मजदूर हैं, उनकी आय कितनी है, उनकी आय 1900 है। यदि 20 के साथ 1900 की गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा, अड़तीस हजार आ जाएगा बेटा। कितना आ जाएगा, देखो तीन जीरो को उन्नीस दुनिया और उन्नीस, उन्नीस दुनिया अड़तीस कितना हो जाएगा, तो आप कहोगे अड़तीस हजार आ जाएगा। इसी प्रकार से बात की जाए, अब अगर एक प्रबंधक जोड़ दिया जाए, पहले ये तो श्रमिक थे और एक प्रबंधक जोड़ा जा रहा है, मतलब एक और व्यक्ति जोड़ा जा रहा है, तो कितना हो जाएगा, इक्कीस व्यक्ति हो जाएंगे। और वो कह रहा है उनकी आय कितनी हो जाती है, अब दो हजार हो जाती है। तो इक्कीस दूनी कितना हो जाएगा बेटा, इक्कीस दूनी हो जाएगा बयालीस, कितना हो जाएगा बेटा, इक्कीस दूनी हो जाएगा बयालीस, बयालीस हजार आ गया। तो हम बयालीस हजार में से बयालीस हजार में से अड़तीस हजार को घटा देंगे तो चार हजार हमारा क्या हो जाएगा, जो चार हजार जो एक व्यक्ति जोड़ा था उसकी आय आई, उसकी आय आई चार हजार। तो यही हमारा क्या होगा, राइट आंसर होगा। प्रबंधक की जो आय होगी वो चार हजार होगी। ऑप्शन नंबर डी इस पर आंसर है। केवल घटाना होता है गुणा करके ऐसे क्वेश्चन में, बाकी कुछ नहीं होता। इस क्वेश्चन को देखो, ये क्वेश्चन बोल रहा है, इसको एक बार करने की कोशिश करेंगे सभी लोग। कह रहा है एक मीटर लंबे तार के बने वृत्त का क्षेत्रफल क्या होगा, बताओ। अब एक मीटर बराबर आपको पता है, क्योंकि यहां भी सेंटीमीटर दे रखा है, तो एक मीटर जो बराबर होता है वो सौ सेंटीमीटर होते हैं, ये तो सभी को पता होगा। अब सॉल्व करो फटाफट, बताओ इस क्वेश्चन को आप कैसे करने वाले हो, एक बताओ। अब एक बात बताओ, हमें क्षेत्रफल ज्ञात करना होगा। हमें क्षेत्रफल तो पहले तो परिधि बनानी पड़ेगी, जब परिधि निकल के आएगी तो त्रिज्या जब हम तक जब तक हम त्रिज्या नहीं निकालेंगे इसकी, तब तक हमें पता नहीं चलेगा वो कितना आ, कितनी इसका क्षेत्रफल है। तब तक क्षेत्रफल जब हम इसको गोल करेंगे, एक लंबा तार मान लो यहां से लेकर यहां तक लंबा तार है, ये कितना है, सौ सेंटीमीटर लंबा है। यदि हम इसको गोल करेंगे, ऐसे करके गोल करेंगे इसको, ठीक है, तो उसके बाद त्रिज्या निकालेंगे तभी तो क्षेत्रफल निकल के आ जाएगा, पाई आर स्क्वायर क्षेत्रफल लगाएंगे। अब इसको बताओ कैसे करने वाले हो, बताओ सभी लोग बताएंगे कैसे करेंगे आप, सभी लोग बताएंगे कैसे करने वाले हो, एक बार कमेंट सेक्शन में बताओ। देखिए मैं आपको बता दूं सिंपल तरीके से, पहले तो हम इसकी परिधि निकालेंगे। अब इसको पहले परिधि बनाओ, ये परिधि बनाएंगे तो परिधि बराबर क्या होता है, मैंने अभी आपको बताया था, परिधि बराबर क्या होता है बेटा, परिधि बराबर क्या होता है, टू पाई आर होता है। अब देखो हमें परिधि हमें परिधि दे रखी है, कितनी परिधि दे रखी है बेटा, तो आप कहोगे सौ सेंटीमीटर दे रखी है, सौ सेंटीमीटर परिधि तो है ये, यहां से तार की जो लंबाई है वही परिधि होती है, सौ सेंटीमीटर दे रखी है, तो टू पाई आर. अब देखो आपको ये पता होगा यदि हम दो से काटेंगे तो ये पचास बचेगा, बचेगा ना बचेगा, और बाईस बटे सात होता है, हमें आर निकालनी है, त्रिज्या यहां से निकल जाएगी, और पाई का मान लगा दो बाईस बटे सात, देखो यहां लगा दो बाईस बटे सात।
इंटू are. अब जो सात से हम डिवाइड करेंगे या तो सात से इनकी गुणा कर लो तो ये कितना आ जाएगा, इसे इसको गुणा कर लो तो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा हमारा आर बराबर आ जाएगा पचास इंटू सेवन बटे बाईस, ये आ जाएगा, ये हमारा आ जाएगा ना। बिल्कुल बताओ मुझे सभी लोग बताओ इतना आ जाएगा, बिल्कुल आपको बिल्कुल आ जाएगा। ये हमारा आ गया भाई आर की मान, त्रिज्या हमारी निकल के आ गई, यहाँ के तक की जो त्रिज्या निकल के आई वो आ गई हमारी ये वाली त्रिज्या, ठीक है। ये इतनी सेंटीमीटर में निकल के आई बेटा, ये सेंटीमीटर में निकल के आई है। अब उसके बाद हमसे कह रहा है अब क्षेत्रफल बता दो, तो क्षेत्रफल आपको पता है, क्षेत्रफल बराबर क्या होता है बेटा, क्षेत्रफल बराबर होता है टू पाई आर. क्षेत्रफल क्या, सॉरी पाई आर स्क्वायर होता है। क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर होता है। वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर. अब पाई आर स्क्वायर में सूत्र रख दो। अब देखो हमने क्या कहा, पाई का मान होता है बाईस बटे सात और आर हमारे कितना लगाना है, ये लगाना है, कितना लगाना है पचास इंटू सेवन बटे बाईस, और दो बार लगाना है क्योंकि स्क्वायर है तो दो बार मान लगा देंगे, पचास इंटू सेवन बटे बाईस। अब इसको सॉल्व कर देना है आपको, अब इसको सॉल्व कर देना है, फटाफट सॉल्व करो क्या रहने वाला है। अब देखो यहां से काटेंगे तो ये ग्यारह आ जाएगा और ये कितना आ जाएगा बेटा, ये कितना आ जाएगा, तो आप कहोगे ये आ जाएगा पच्चीस, आधा करेंगे, इसको काटेंगे तो कितना, ये ग्यारह आ जाएगा, ये कितना आ जाएगा बेटा पच्चीस आ जाएगा, और इसको काटेंगे तो कितना आ जाएगा, ये दो आ जाएगा, ठीक है। और ये सात से ये सात कट जाएगा, तो अब कितना हुआ पच्चीस पच्चीस कितना होगा बेटा, पच्चीस पच्चीस गुणा करेंगे तो पच, देखो दो इंटू पच्चीस इंटू पच्चीस, अब गुणा कर लीजिए तो पच्चीस पच्चीस छह सौ पच्चीस होता है, इंटू दो से गुणा करेंगे तो कितना है पांच दूनी दस हासिल एक, और चार और एक पांच और छह दूनी बारह, बारह सौ पचास। देखो जस्ट मोमेंट रखेंगे, और देखो ये ग्यारह बचा है, देखो ये ग्यारह बचा है, ये ग्यारह, ये ग्यारह से डिवाइड करेंगे इसको, उसके बाद में ग्यारह से डिवाइड करेंगे, इसके नीचे ग्यारह और होगा, देखो बेटा ये ग्यारह बचा हुआ है, तो हम क्या करेंगे, देखो ये कितना है बारह सौ पचास बटे ग्यारह से डिवाइड करेंगे तो ग्यारह, ग्यारह एकम ग्यारह, कहीं गड़बड़ हुआ है लगता है, छह सौ पच्चीस इंटू चौदह आना चाहिए बेटा, कहीं ना कहीं गड़बड़ हुआ है, दोबारा से रिपीट करते हैं इसको, ठीक है। ये कहीं ना कहीं गड़बड़ हुआ है, एक बार दोबारा से देखते हैं इस क्वेश्चन को, यहाँ से हमारा गड़बड़ हुआ है, बाकी त्रिज्या हमारी सही निकल के आई है। क्वेश्चन कहाँ गड़बड़ हो रहा है एक बार चेक कर लेते हैं, काटा पीटे में गड़बड़ हुआ है कहीं, तो बिलाल करने का तरीका हमारा यही होगा। हम त्रिज्या क्षेत्रफल, त्रिज्या हमारी निकल के आ गई, हमें क्षेत्रफल रखना है, हमारी त्रिज्या निकल के आ गई, हमें क्षेत्रफल रखना है। दोबारा से देखते हैं इस क्वेश्चन को, देखो यहाँ क्या करना है बेटा, यहाँ ध्यान से देखना है। ये कह रहा है भैया क्षेत्रफल बराबर जो होता है ना, वो क्षेत्रफल बराबर होता है पाई आर स्क्वायर. अब देखो हमें पाई का मान हो गया बाईस बटे सात और आर हमें रखना है पचास बटे बाईस इंटू सेवन तो रखेंगे रखेंगे, और इंटू पचास बट पचास इंटू सेवन बटे बाईस। अब यहाँ क्या करना है, देखो यदि हम दो से काटेंगे तो ये पच्चीस आ जाएगा, यहाँ काटेंगे तो ग्यारह आ जाएगा, यहाँ काटेंगे तो पच्चीस आ जाएगा और यहाँ काटेंगे तो ग्यारह आ जाएगा। फिर ग्यारह एकम ग्यारह होता है, ग्यारह दूनी बाईस होता है, और सात से डिवाइड करेंगे ये सात कट जाएगा, पूरा खत्म।
पूरा खत्म हो गया। और ये देखो ये वाला भी सात बचे हैं, ये दिक्कत कर रहे थे, देखो यहाँ बच रहे थे, तो यहाँ कितना हो जाएगा, देखो पच्चीस पच्चीस छह सौ पच्चीस बेटा, पच्चीस पच्चीस कितना होता है, पच्चीस पच्चीस होता है छह सौ पच्चीस, और इंटू सात से और दो, दो की गुणा करेंगे तो कितना जाएगा, चौदह हो जाएगा, और बटे जो ग्यारह बचे उसको ग्यारह उतार लेंगे। अब हमें काटना है, अब हमें जो काटेंगे वही हमारा आंसर होगा, अब जो हम काटेंगे वही आंसर होगा। तो देखो चौदह पंजे होता है सत्तर, चौदह से इसकी गुणा करो, चौदह पंजे होता है सत्तर, ठीक है, और चौदह अट्ठाईस, इसको हम जोड़ेंगे तो फाइव ये आ जाएगा सतासी पॉइंट, देखो सतासी पचास और एक बटा इतने। अब इसको हम डिवाइड करेंगे तो हमारा आएगा seven nine five point two five centimetre square. तो आप इस प्रकार से क्वेश्चन करेंगे, ऑप्शन नंबर ए परम सत्य आंसर होगा। आप इसको डिवाइड करिए, आप इसको डिवाइड करके देखिए खुद से, एक बार डिवाइड करके खुद से देखिए, आपका आंसर राइट आ जाएगा, ठीक है। तो आप इस प्रकार से करेंगे क्वेश्चन को, ठीक है, समझ में आ गया, कोई इशू किसी को? ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अब इसको देखिएगा, इस क्वेश्चन को देखेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन इस प्रकार से हम डिवाइड करेंगे, आंसर आपका आ जाएगा सामने, ठीक है, आप आंसर इसके सामने आ जाएगा। फटाक से क्वेश्चन को डिवाइड करेंगे एक बार, क्या रहने वाला है। ओके, तो इस क्वेश्चन को, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, इसको बताइए इसको कैसे करेंगे आप, जस्ट मोमेंट, फटाफट बताने इस क्वेश्चन को एक बार करने की कोशिश करिए खुद से, तो मैं उसके बाद में आपको बताता हूं। एक बार इसको करने की कोशिश करिए, सभी लोग एक बार करेंगे इस क्वेश्चन को, कैसे करेंगे देखिए, बताओ इस क्वेश्चन को कैसे करने वाले हैं, सभी लोग बताएंगे। ठीक, बहुत नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखो इस क्वेश्चन को देखो, ये क्वेश्चन बोल रहा है कि एक वृत्ताकार बेलन की ऊंचाई इतनी सेंटीमीटर है। अब एक वृत्ताकार बेल, बेलन है तो बेलन किस प्रकार से होगा बेटा, इस प्रकार से, यही तो बेलन होता है, ये बेलन होता है बेटा, इस प्रकार का बेलन होता है। वो कह रहा है इसकी ऊंचाई यहां से लेकर यहां तक की जो हाइट है इसकी वो कितनी है, पंद्रह सेंटीमीटर है। कितनी है बेटा, ये कितनी है एक बार बताइए, कितनी है, ये पंद्रह सेंटीमीटर है। अब यह पंद्रह सेंटीमीटर तो आ गई। अब हमसे कह रहा है उसके आधार की जो त्रिज्या है, मतलब कि यहां से लेकर इसके जो त्रिज्या है वो सात सेंटीमीटर है, तो हमसे कह रहा है उसका आयतन कितना होगा। तो आपको ये तो पता होगा कि जो बे, जो बेलन का जो आयतन होता है बेटा, जो बेलन का जो आयतन होता है, इस प्रकार से कह सकते हैं, बेलन का जो आयतन होता है, आयतन का जो सूत्र होता है वो होता है पाई आर स्क्वायर एच. तो आप बस इसको लगा देना है, आंसर आपके सामने आ जाएगा। तो हमें क्या करना है, आपको ये पता है बाईस, पाई का मान होता है बाईस बटे सात, और पाई हमारा देखो आर दे रखा है सात सेंटीमीटर, तो सात इंटू सात, और एच मतलब कि ऊंचाई दे रखी है पंद्रह, तो बस पंद्रह लिख देनी है। सात से सात कट जाएंगे और इन दोनों, इन तीनों की आपस में गुणा कर लेंगे, बाईस इंटू सेवन इंटू पंद्रह आप करके दिखाइए।
सभी लोग करके दिखाएंगे, बताओ सभी लोग करके दिखाएंगे, ठीक है। तो आप देखो सात, देखो सात दूनी चौदह होता है, हासिल एक हो जाएगा, और सात दूनी चौदह और एक पंद्रह हो जाएगा, और फिर पंद्रह से गुणा कर लेंगे, पंद्रह एक पंद्रह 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 चौका साठ हो जाएगा, और हासिल छह और पंद्रह पंजे पिछहत्तर, ठीक है, पिछहत्तर और छह कितने हो जाएंगे, पिछहत्तर और छह इक्यासी, ठीक है, पिछहत्तर और छह इक्यासी, हासिल आठ हो जाएंगे, और पंद्रह एकम पंद्रह, पंद्रह और आठ कितने हो जाएंगे सभी लोग बताएंगे, पंद्रह और आठ तेईस हो जाएंगे। तो आप कहोगे तेईस सौ दस सेंटीमीटर हमारा क्या होगा बेटा, तेईस सौ दस सेंटीमीटर, ये ये बिल्कुल राइट आंसर होगा, जीरो पॉइंट में नहीं जाएगा, तेईस सौ दस पॉइंट ये आपका बिल्कुल राइट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है बी परम सत्य आंसर होगा, ऑप्शन नंबर बी जिसने भी दिया है परम सत्य आंसर रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, इस क्वेश्चन को एक बार देखिए, कोशिश करिए कि एक संख्या में वही संख्या तथा पांच जोड़ने पर उत्तर सत्रह आता है, वह संख्या क्या है। मान लीजिए कोई संख्या है, तो ऐसे क्वेश्चन को हम ऑप्शन से करते हैं, ऐसे क्वेश्चन को हम ऑप्शन से करते हैं। तो कैसे करेंगे ऑप्शन से, देखो मान लो यदि हम दो में, वो कह रहा है वही संख्या, एक संख्या में वही संख्या और पांच जोड़ दें तो उत्तर उसका जो आना चाहिए, मतलब मान लो वो संख्या x है, उसमें ही x और जोड़ दें प्लस पांच जोड़ दें तो उसका मान सत्रह आना चाहिए, ये हमसे बोल रहा है। यदि हम पहले ऑप्शन की बात करें, दो में दो जोड़ेंगे और पांच जोड़ेंगे सत्रह होगा, तो नहीं, ऑप्शन खत्म कर दो। छह में देखो छह जोड़े प्लस छह जोड़े और प्लस पांच जोड़े के उनका मान सत्रह होता है, तो छह छह बारह, बारह पांच सत्रह, ये बात सही है, तो यही हमारा राइट आंसर होगा। ऑप्शन से ऐसे क्वेश्चन को करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, इस क्वेश्चन को एक बार देखिएगा। ये कह रहा है एक मोटरसाइकिल, एक मोटरसाइकिल 140 मीटर की दूरी, कितने 140 मीटर की दूरी 18 सेकंड में तय करती है, तो कह रहा है इतने घंटे की गति बताओ, तो किलोमीटर प्रति घंटे में आपको गति बतानी है, मतलब कि आपको चाल निकालनी है। तो आप सभी को पता होगा चाल बराबर क्या होता है, चाल बराबर दूरी बटे समय होता है बेटा, चाल बराबर दूरी बटे समय होता है। अब एक बताओ कितने मीटर है, तो आप कहोगे कि साइकिल इतने मीटर चल रही है दूरी और इतने सेकंड में, तो आपको क्या करना है, हमें किलोमीटर प्रति घंटा में निकालना है, हमें मीटर प्रति सेकंड दे रखा है। जब याद रखना, जब हम मीट, किलोमीटर से मीटर बनाते हैं तो पांच बटे अठारह से गुणा करते हैं, और मीटर से घंटा में बन, किलोमीटर में चेंज करते हैं तो अठारह बटे पांच से गुणा करते हैं। ये बहुत अच्छी ट्रिक है, इसको याद रखना है आपको। तो यहां हमें क्या दे रखा है 140, दूरी कितनी दे रखी है 140, कितने सेकंड में आपको अठारह सेकंड में। अब हमें क्या निकालना है, किलोमीटर प्रति घंटा में चेंज करना है। किलोमीटर का मतलब क्या होता है, मैंने कहा जब किलोमीटर की बात करें तो अठारह बटे पांच से गुणा करेंगे, तो अठारह बटे पांच से इसमें गुणा कर लीजिए, किलोमीटर प्रति घंटा बन जाएगा। अठारह से अठारह कट जाएगा, इसको काट दो, पांच दूनी दस होता है और बजे चालीस हो गए, पांच अट्ठे चालीस, अट्ठाईस, तो अट्ठाईस जो है वो किलोमीटर प्रति घंटा हो जाएगा। अट्ठाईस किलोमीटर प्रति घंटा हमारा राइट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर सी। इस प्रकार से ऐसे क्वेश्चन को करेंगे बिल्कुल चुटकियों में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, इस क्वेश्चन को एक बार देखिए।
इस क्वेश्चन को एक बार सभी लोग देखेंगे, इसका आंसर क्या होगा। देखिए ये कह रहा है वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात करो जो इतने से इतने में से घटाने पर वह पूर्ण वर्ग बनता है, वह पूर्ण वर्ग बनता है, ये बताइए। तो पूर्ण वर्ग बन जाए इतने में से घटाने पर आपको सभी बताना है क्या रहेगा इसका आंसर। सभी लोग इसका आंसर बताएंगे। एक बात बताइए, पूर्ण वर्ग बन जाए, ये यदि ये जो संख्या आप देख रहे हैं तो ऐसे भी क्वेश्चन को हम ऑप्शन से करते हैं, ऐसे भी क्वेश्चन को हम ऑप्शन से करते हैं। यदि मान लीजिए वो पूर्ण वर्ग बन जाए, मतलब कि हमें वर्ग बनाना है, यदि इसमें हम 175 में हम यदि 7 घटा दें तो कितने बचेंगे, तो आप बोलोगे 168 बचेंगे सर। जब 168 किसी का वर्ग होता है तो आप कहोगे नहीं होता है। यदि हम 6 घटा दें, ऑप्शन कट गया। अब 175 में से हम फिर 6 घटाएंगे, ऑप्शन 2 को देखेंगे तो एक सौ उनसठ होता है, सॉरी एक सौ उनहत्तर होता है। एक सौ उनहत्तर किसी का वर्ग होता है तो आपको पता है कि 13 का वर्ग एक सौ उनहत्तर होता है, ये बिल्कुल राइट आंसर है। तो ऑप्शन नंबर हमारा बी is right होगा, कोई इश्यू नहीं है किसी को, बस हमें वर्ग पता होना चाहिए, वही बोल रहा है। तो 13 का वर्ग एक सौ उनहत्तर होता है, यही हमारा राइट आंसर है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने देखा है, दिए गए विकल्पों का आपको रिक्ति बतानी है, दिए गए विकल्पों की आपकी रिक्ति बतानी है। 45 के बाद यहाँ क्या होगा हमसे ये पूछा है, यहाँ यहाँ स्पेस है, जीरो नहीं है, ठीक है, यहाँ स्पेस है, अगली संख्या क्या होगी ये बताइए। ये रीजनिंग का क्वेश्चन आ गया बेटा, ये रीजनिंग का क्वेश्चन है, एक बार बताओ। यहाँ कह रहा है उनतालीस से देखो, यहाँ कह रहा है उनतालीस है, फिर इकतालीस है, फिर तैतालीस है, फिर पैंतालीस है, अगली संख्या क्या होगी। अब यहाँ देखो कितना जोड़ा गया है, तो आपको उनतालीस दो इकतालीस, इकतालीस दो तैतालीस, तैतालीस दो पैंतालीस, पैंतालीस दो सैंतालीस। तो हमारा राइट आंसर क्या होगा बेटा, सी is right होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा बोल रहा है कि एक वृत्त की त्रिज्या कितनी है भैया, एक 28 मीटर है। एक वृत्त की त्रिज्या कितनी है, 28 मीटर है। वृत्त का क्षेत्रफल क्या होगा। अब एक बताओ, हमने ये वृत्त बनाया, इसकी जो त्रिज्या है वो 28 मीटर है, तो उसका क्षेत्रफल क्या होगा। तो हमने आपको कहा वृत्त का जो क्षेत्रफल होता है वो पाई आर स्क्वायर होता है, तो बाईस बटे सात लगा दो और, और त्रिज्या का मान अट्ठाईस इंटू अट्ठाईस लगा दो, क्योंकि आर दो बार है, स्क्वायर है, तो दो बार त्रिज्या का मान लगा देंगे, डिवाइड कर देंगे, सात चौक अट्ठाईस होता है। देखो ये कितना हो जाएगा, चार दूनी आठ, चार दूनी आठ, अट्ठाईस से अट्ठाईस से अट्ठासी की गुणा करेंगे कितना आएगा। तो आप ये याद करिए लास्ट की संख्या लास्ट के साथ गुणा कर दो, कितना आ जाएगा बेटा, अट्ठू अट्ठू चौसठ, चार आएगा। तो देखो चार यहां भी है, चार यहां भी है, तो ये दो तो ऑप्शन होंगे नहीं, इन दोनों में से एक ऑप्शन होगा। फटाफट गुणा कर लेंगे। गुणा करने का तरीका ये होता है, अट्ठाईस ऐसे लिखेंगे, अट्ठासी ऊपर लिखेंगे, अट्ठाईस नीचे लिखेंगे, इस प्रकार से लिखेंगे। और यहाँ इसकी इसके साथ अट्ठू अट्ठू चौसठ, हासिल छह, अट्ठू अट्ठू चौसठ और आठ दूनी सोलह, इन दोनों को देखो छह छह बारह बारह चौदह, हासिल एक हो जाएगा। अब देखो हासिल एक हो जाएगा, छह छह बारह और बारह चार सोलह, बारह चार सोलह हो जाएगा, छह आ जाएगा, हासिल एक और छह सात ये सात और आठ अट्ठासी हो जाएगा। अब देखो यहाँ छह आ गया, दूसरे नंबर पे क्या आएगा बेटा छह। अब देखो इसमें दूसरे नंबर पे छह कौन सा है, तो आपको ये, तो ऑप्शन नंबर ए परम सत्य आंसर है। पूरा सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, यही सॉल्व हो जाएगा। और पूरा करना चाहते हो तो हासिल बचेंगे आपके पास में कितने, आठ, और आठ दूनी आठ दूनी सोलह होता है, सोलह और आठ को जोड़ेंगे तो आठ दूनी सीधे बारह चौदह, हासिल एक हो जाएगा और एक और दो, चौबीस आ जाएगा, ठीक है। चौबीस सौ चौसठ आंसर यही हमारा आंसर है। बिल्कुल इस प्रकार से करिएगा, बिल्कुल सिंपल तरीके से, ठीक है। तो आपको करना है बस इतना, इस प्रकार से सूत्र लगाना है। सूत्र लगाने के बस आपको याद होना चाहिए, बाकी कोई इशू नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि एक वस्तु को इतने रुपए में बेचने पर, इतने रुपए में बेचने पर प्रशांत को इतने रुपए की हानि हुई, तो उस वस्तु का क्रय मूल्य क्या था? उस वस्तु का क्रय मूल्य क्या था? एक वस्तु को इतने रुपए में बेचने पर प्रशांत को इतने रुपए की हानि हुई, तो उसका क्रय मूल्य क्या था? तो जब भी ऐसा कुछ पूछे कि हानि हुई तो परसेंटेज को फ्रैक्चर वैल्यू में डिवाइड कर लो बेटा, परसेंटेज को फ्रैक्चर वैल्यू में डिवाइड कर लो, परसेंटेज को फ्रैक्चर वैल्यू में डिवाइड कर लो। फिर उसके बाद में हम आपको बताते हैं इसका क्या होगा। परसेंटेज को फ्रैक्चर वैल्यू में डिवाइड करो, देखो परसेंटेज को करेंगे तो क्या आ जाएगा, पिछहत्तर बटे सौ से हम डिवाइड कर देंगे, परसेंटेज को हटाएंगे तो पंद्रह से काट, पांच से काटो, पांच एकम पांच, पचम पच्चीस हो जाएगा, और पांच दूनी कितना हो जाएगा बेटा, दस हो जाएगा, बीस हो जाएगा। फिर काटेंगे तो यहाँ कितना आ जाएगा, पांच तीन पंद्रह, पांच चौक बीस, मतलब कि चार तीन बटे चार हो जाएगा, तीन बटे चार हो जाएगा बेटा, कितना आ जाएगा, तीन बटे चार हो जाएगा, याद रखो, ठीक है। इतने में बेचने पर इतने परसेंट की हानि होती है। अब आपको बताना इसका आंसर क्या होगा, फटाफट बताइए, कौन करने वाला इस क्वेश्चन को सबसे पहले, किसका आंसर आया, आया किसी का? तो कह रहा है बेटा चार की वस्तु तीन कम में बेची गई, चार की वस्तु कितने में बेची गई बेटा, एक रुपए में बेची गई, कितने की हानि हुई, तो आपको तीन की हानि हुई, हानि तो हो रही है, तो बेची कितनी की गई, वो कह रहा है अड़सठ, वो कह रहा है अड़सठ सौ रुपए की बेची गई, तो एक बराबर कितने के बेटा, अड़सठ सौ के, एक बराबर जब अड़सठ सौ के तो चार बराबर कितने, हमसे क्रय मूल्य पूछा है कितने में खरीदी गई हुई, तो हम तो अड़सठ में क्या करेंगे बेटा, चार, देखो अड़सठ में हम चार से गुणा कर देंगे, एक बराबर अड़सठ सौ के तो चार बराबर कितने होंगे, तो देखो डबल जीरो के डबल जीरो आ जाएगा और आठ चौक बत्तीस हो जाएगा, दो, अब देखो दो किसमें है तो आपको यही है, तो ऑप्शन सत्ताईस सौ कितना हो जाएगा, यही हमारा राइट आंसर होगा। इस प्रकार से सिंपल तरीके से किया करो क्वेश्चनों को, सत्ताईस सौ सत्ताईस हजार दो सौ हो जाएगा, ये हमारा बिल्कुल राइट आंसर होगा बेटा, राइट आंसर होगा। इस प्रकार से क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे फ्रैक्चर वैल्यू में डिवाइड कर करके, ठीक है, फ्रैक्चर वैल्यू में डिवाइड करके पूछेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, अब देखेंगे समान बुद्धिमत्ता, मतलब कि यह है आपका रीजनिंग से क्वेश्चन बनते हैं, तो इन क्वेश्चनों को देखेंगे। इस क्वेश्चन का पहला क्वेश्चन बताओ, रीजनिंग आप कैसे करोगे इन क्वेश्चनों को। देखो इस क्वेश्चन में दे रखा है कि P का मान दो माना गया है, A को एक और L को तीन और E को चार कहा जाता है, E को कह रहा है चार कहा जाता है, A को एक कहा जाता है। इसी प्रकार P को क्या बोला जाएगा, P E P E A R L को क्या बोला जाएगा, तो आप कहेंगे P को तो भाई दो बोला जा रहा है तो दो लिख दो, और E को क्या बोला जा रहा है बेटा, E को देखो चार बोला जा रहा है, चार लिख दो। A को क्या बोला जा रहा है, एक बोला जा रहा है, एक लिख दो। आर को क्या बोला जा रहा है बेटा, आर, आर को देखो पांच बोला जा रहा है, पांच लिख दो। और एल को क्या बोला जा रहा है, एल को बेटा तीन बोला जा रहा है तो तीन लिख दो। अब देखो ये कितना है, चौबीस एक सौ तिरपन कहाँ है, चौबीस एक सौ तिरपन ऑप्शन नंबर बी परम सत्ता आंसर है। इस प्रकार से क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं फटाफट। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, इस क्वेश्चन को देखिए, ये कह रहा है अरुण ने कहा कि एक लड़की मेरी माता है। इस क्वेश्चन को, ये हमारा रिलेशनशिप का क्वेश्चन आया बेटा, रिलेशनशिप के क्वेश्चन को हम कैसे करते हैं देखिए, ये कह रहा है अरुण है, अरुण को हम ए मान लेते हैं, अरुण है ने कहा, अरुण ने क्या कहा कि यह लड़की, कोई एक लड़की है, ये गर्ल मान लेते हैं, ये लड़की है मेरी, मतलब कि अरुण की मां, अरुण की मां के पोते, इसकी मां का कोई पोता होगा, ठीक है, पोता है, पोते की पत्नी है, मतलब पोते की क्या होना है, पत्नी है, इसकी ये पत्नी है, समझ रहे हो। जब इसकी ये पत्नी है, एक बार बताओ इसकी पत्नी है तो इसका कोई पिता होगा, ये कहीं पिता होगा, पिता कोई हो सकता है यहाँ, ये यही हो सकता है, चाचा हो सकता है, कोई भी हो सकता है। तो इनका और इसकी, आप कह रहा है तो अरुण का उस लड़की से क्या रिश्ता है, तो अरुण कौन है इस लड़की का, तो ससुर ही तो होगा, तो इसका कौन होगा बेटा, ससुर होगा। इसका क्या होगा, ससुर होगा। क्या होगा बेटा, ससुर होगा। क्योंकि एक बात मानो, तुम्हारे पापा की मम्मी है कोई और तुम हो और तुम्हारी पत्नी है, तो तुम्हारे पापा की कौन लगी, मतलब तुम्हारी तुम्हारे पापा की कौन है आपकी बीवी, तो आप कहोगे बहू हुई, बहू हुई ना, तो वो वो कह रहा है कौन है लड़की, तो वो कहोगे वो ससुर है। कौन, अरुण कौन है, तो आप कहोगे आपके पिता कौन है उस लड़की के, आपकी बीवी के, तो आप कहोगे ससुर हुए। तो यही तो हमसे पूछा गया है, ऑप्शन नंबर डी पर सत्ता आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को एक बार देखिए, इस क्वेश्चन को नीचे दिए गए विकल्पों की रिक्त स्थान की पूर्ति करना है, तो यहां रिक्त स्थान बताना है one nine two five four nine, फिर उसके बाद वन टू वन, ठीक है। अब इसको देखो, यहां हमें रिक्त स्थान की पूर्ति करनी है। इधर एक देखो ये क्या चीज चल रहा है, किसी का वर्ग तो नहीं है, आपको हाँ बिल्कुल वर्ग है, ये एक का वर्ग है, ये तीन का वर्ग है, ये पांच का वर्ग है, ये कितने का वर्ग है बेटा ये बताओ, ये सात का वर्ग है, ये कितने का वर्ग है, ये नौ का वर्ग होगा, ये ग्यारह का वर्ग है, मतलब विषम संख्या का वर्ग चल रहा है ये। तो ये कितना नौ नौ इक्यासी हो जाएगा, इक्यासी कहीं है तो बिल्कुल है, तो ऑप्शन नंबर ए लगा दो। ना सिंपल क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को एक बार बत करके देखो, कोशिश करो एक बार करके देखो, एक बार कोशिश करो इस क्वेश्चन को। ये कह रहा है कि तीन संख्या का औसत कितना है बेटा, ये कह रहा है तीन संख्या का जो औसत है वो एक सत्ताईस है। तो दूसरी देखो कह रहा है, यहाँ कह रहा है दूसरी पहली से तीन गुनी और तीसरी पहली से पांच गुनी है, तीसरी है वो पहली से पांच गुनी है, मतलब कोई संख्या x है, ठीक है, तो पहली से तीन गुनी है और ये दूसरी संख्या होगी वो तीन एक्स होगी और जो चौथी संख्या होगी पांच एक्स होगी, मतलब ये फर्स्ट संख्या, ये सेकंड संख्या, ये थर्ड संख्या। अब इस कंडीशन में आपको फॉलो करना है। अब ऐसे भी क्वेश्चन को हम ऑप्शन से करते हैं, हमने क्या कहा भाई ऑप्शन से करते हैं, ऐसे क्वेश्चन को भी ऑप्शन से करते हैं। तो यह मान लो कि पहली संख्या हम 24 मान लें, तो क्या चौथी संख्या पांच गुनी है इसकी, तीसरी संख्या पांच से गुणा करी जाए, नहीं है, काट दो। यदि हम पहली संख्या 27 मान लें तो दूसरी संख्या क्या तीन गुनी है, नहीं है। आठ तिया चौबीस होता है, ये भी गलत है। अब देखो सात नौ तिया, देखो नौ यदि मान लें हम पहली संख्या नौ है और दूसरी संख्या क्या होगी, तो नौ इंटू तीन होनी चाहिए, नौ तिया सत्ताईस, बिल्कुल सही है। यदि हम पांच गुनी करें तो नौ पंजे पैंतालीस, क्योंकि पांच इंटू नौ करेंगे तो नौ पंजे पैंतालीस, ये बात बिल्कुल फॉलो होती है, ये बात बिल्कुल फॉलो होती है। तो ये हमारा ऑप्शन नंबर डी परम सत्य आंसर होगा। तो इस प्रकार से क्वेश्चन को करो, बिल्कुल शॉर्ट ट्रिक से, ऑप्शन से करेंगे ऐसे क्वेश्चनों को, ठीक है बेटा। ऐसे क्वेश्चनों को हम कैसे करेंगे, ऑप्शन से करेंगे।
लास्ट क्वेश्चन इस वीडियो का, सभी लोग इस क्वेश्चन का आंसर देंगे, क्या रहने वाला बताओ। ये कह रहा है एक आदमी एक किलोमीटर पूरब की तरफ चलता है। अब एक किलोमीटर पूरब की तरफ जाएगा मेरे दोस्त, हमने क्या कहा आपसे कुछ भी मान सकते हो, यहां पूरब मान लो, इसको पश्चिम मान लो, इसको उत्तर मान लो, इसको दक्षिण मान लो, बात वही है। या फिर आप इसको ऊपर मान लो, पूरब मान लो, इसको पश्चिम मान लो, इसको उत्तर मान लो, इसको दक्षिण मान लो, बात वही है। हमने रोटेट कर दिया इसको, आपका जो दिल करे वो मान सकते हो दोनों इमेज। ज्यादातर आपने बुक में ये इमेज देखी होगी, तो हम इस इमेज से भी हम फॉलो को सॉल्व कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। हम अपने दिमाग से भी कोई भी इमेज बना सकते हैं। तो यदि वो कह रहा है कि पूरब की ओर कितना जा रहा है बेटा, पूरब की ओर एक किलोमीटर जा रहा है, तो पूरब की दिशा क्या है, ये है, तो पूरब की दिशा एक किलोमीटर गया, वो कह रहा है एक किलोमीटर गया। उसके बाद में कह रहा है फिर वह दक्षिण मुड़ जाता है। अब दक्षिण कहाँ होगा बेटा, दक्षिण नीचे की ओर है, तो दक्षिण की ओर मुड़ गया। अब दक्षिण मुड़ने के बाद में क्या पांच किलोमीटर जाता है, चलो पांच किलोमीटर उसे भेज दिया। फिर वह पूरब की ओर मुड़ जाता है। अब देखो पूरब कहाँ है भाई, पूरब तो इस साइड में है, तो इस साइड में मुड़ गया और दो किलोमीटर चलता है, फिर दो किलोमीटर उसे पूरब की दिशा में चला दिया। और उसके बाद वह उत्तर की तरफ मुड़कर नौ किलोमीटर चलता है। अब उत्तर क्या है बेटा, ऊपर की ओर है, तो उत्तर हमने नौ किलोमीटर चला दिया। देखो पांच किलोमीटर तो यहां से यहां तक होगा, ये पांच किलोमीटर हो गया, और ऊपर टोटल चार ऊपर बचा होगा, एक ये है और दो ये, मतलब कि ये दो ये हो गया, यहां से लेकर जो यहां तक की जो दूरी होगी पूरी वो तीन होगी। तो अब हमसे ये पूछ रहा है, यहां से देख लीजिए, अभी हमसे ये पूछ रहा है इस प्रकार से ये दूरी क्या रहने वाली है इसकी, तो कह रहा है आदमी शुरुआत बिंदु से कितनी दूरी पर है, मतलब यहां से यहां तक की दूरी क्या है, ये शॉर्ट में जाएगा तो कौन सी दूरी होगी। ऐसे नहीं करेंगे तीन दो पांच सात कर देंगे, ये वाली नहीं जोड़ेंगे, मतलब यहां से ये जोड़ी फिर उसके बाद ये जोड़ दी, चार ये रहे बची, तो ऐसा नहीं जोड़ना है हमें, हमें इसका क्या निकालना है, ट्रिपलेट निकालना है, मतलब त्रिभुज वाले सूत्र से निकालना है। त्रिभुज वाला सूत्र होता है कर्ण वाला स्क्वायर बराबर, तो यह होता है कर्ण वाले स्क्वायर क्या होता है, देखो कर्ण हमें निकालना है, ये कर्ण निकालना है, तो कर्ण बराबर क्या होता है बेटा आपको पता है, कर्ण स्क्वायर बराबर क्या होता है, आधार स्क्वायर प्लस लंबी की स्क्वायर, ये तो होता है ऊंचाई, होता है ऊंचाई की स्क्वायर। तो आधार कितना बेटा तीन की स्क्वायर कर दो, कर्ण कितना है बेटा चार की स्क्वायर कर दो, और जो सॉरी जो ऊंचाई है चार स्क्वायर, और ये कर्ण है जो स्क्वायर हटाएंगे तो रूट यहाँ चढ़ जाएगा बेटा, ये जब रूट चढ़ जाएगा तो कितना हो जाएगा, तो तीन तीन नौ हो जाएगा और चार चौक सोलह हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा बेटा पच्चीस हो जाएगा। और पच्चीस कितने का वर्ग होता है, तो आपको पांच का होता है, तो पांच जो कर्ण होगा वो पांच निकल के आएगा, पांच किलोमीटर चलेगा। लेकिन हम ऐसे क्वेश्चन को कर्ण फण नहीं निकालते हैं, क्यों? क्योंकि हमें ये पता है कि ट्रिपलेट याद की जाती है। ट्रिपलेट क्या है, यदि हमारा आधार तीन है और लंब चार है तो कर्ण पांच होगा, इस प्रकार से याद की जाती है। तो हमें याद करने की जरूरत होती है थोड़े थोड़े, ठीक है। हम वैसे निकाल देते हैं इस क्वेश्चनों को, लेकिन हम आपको करके दिखा दिया ताकि कोई आपको इशू ना आए, कोई दिक्कत ना आए। तो आज की वीडियो कैसे लगी कमेंट सेक्शन में आप जरूर बताना। आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस करेंगे और आर्मी जीडी की तैयारी के लिए आप आर्मी Paper Hacker को सब्सक्राइब कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। Thank you.